हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपको White Flies का ट्रीटमेंट करके दिखाऊँगी। ये देखिए मेरे जो क्रोटन्स हैं, इनमें बहुत ज़्यादा White Flies लग गई हैं। ये देखिए इस सीज़न में फ़र्स्ट टाइम इसमें इतना बड़ा पौधा हो गया है, बहुत सारी White Flies लग गई हैं और कई पत्तियों में तो बहुत ज़्यादा थी, वो मैंने ये देखिए ये इनको तोड़ के फेंक दिया। इसमें अभी ये देखिए कितनी ज़्यादा इस ग्रीन पत्ती पे कितनी सारी लगी हुई हैं, तो बहुत White Flies हो गए हैं इनमें। और इनका मैं ये जिसमें बहुत ज़्यादा थे वो तो एरियाज़ मैंने हटा दिए हैं और अब मैं इसमें ट्रीटमेंट कर रही हूँ। इमिडाक्लोप्रिड मेडिसिन का स्प्रे करूँगी इसमें। ये देखिए मेरी ये एक डेढ़ लीटर की स्प्रे बॉटल है और इसमें मैं करीब दस पंद्रह ड्रॉप के करीब ये मेडिसिन इमिडाक्लोप्रिड डाल रही हूँ और डाल के अब इसको मैं शेक कर लूँगी अच्छी तरह से ताकि ये सारे पानी में अच्छी तरह मिल जाए। तो अब इसको अच्छी तरह से स्प्रे कर देंगे। ये पंप वाली बॉटल है, ये हर गार्डनर के पास होनी ज़रूरी होती है। अच्छी तरह से देखिए इसको मैं स्प्रे कर रही हूँ, हर एक पत्ते के बैक साइड पे भी करना है, क्योंकि ये जो है ये कोई भी पेस्ट होता है बैक साइड पे लगा होता है पौधे के, तो बैक साइड पे हर पत्ती के उल्टी को उलट के उसके पीछे की तरफ अच्छी तरह से करना है। और ये करते हुए आप ग्लव्स पहन सकते हैं, अगर नहीं पहनना है तो बाद में हाथ अच्छी तरह से वॉश कर लेने चाहिए, क्योंकि ये मेडिसिन्स होती हैं थोड़ी सी पॉइजनस तो होती ही हैं। और अच्छी तरह से जहाँ जहाँ भी दिख रहा है इसको मैं अच्छी तरह से आ, कर देती हूँ। देखिए आप, मैं कर रही हूँ इसको, देखिए आपके भी किसी पौधे पे। अच्छा, White Flies का पता कैसे चलता है? जब आप पौधे को हिलाते हैं ना तो सफ़ेद सफ़ेद से मच्छर जैसे उड़ते हैं आपके पौधे में से, वो White Flies होती हैं और वो पौधे को आपको ज़्यादा देर आप ठीक नहीं करो तो मर जाता है उससे पौधा। इसके पास एक पौधा मैं लाई, कई बार नर्सरी से आप प्लांट आजकल ला रहे हैं तो देख के लाइएगा। मैं एक पौधा लेके आई थी, उसमें White Flies थी और वो ग्राउंड फ्लोर पे पड़ा था यहाँ पे, तो उससे इनमें लग गई है। तो ये बिल्कुल आप ध्यान रखें कि नर्सरी से पौधा लेके आएँ तो बिल्कुल चेक करें कि उसमें कुछ भी पेस्ट नहीं लगा हो, नहीं तो आपके सारे, अब मुझे ये करना पड़ेगा कि इस पौधे को तो मैं स्प्रे कर ही रही हूँ और मुझे यहाँ ग्राउंड फ्लोर के सारे प्लांट्स को अच्छी तरह से करना पड़ेगा स्प्रे, ताकि ये वाइट फ्लाइज क्या हैं, जैसे मैंने इस पर कर दिया तो ये उड़ के दूसरे पे चले जाएँगे। तो आसपास के सब पौधों को मुझे देखिए कितना अच्छी तरह से मैं इनको पूरी तरह से नहला रही हूँ। ये ही करना है आपको। और जो ऐसे नहलाने से पानी नीचे मिट्टी में गिर रहा है वो भी बहुत अच्छा है। और अगर आप चाहें तो बाद में एक मग पानी में थोड़ी सी पाँच छः बूंदें दवाई की, सात बूंदें मिला के मिट्टी में भी दे सकते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से इसको मैंने ड्रेंच कर दिया है। और फिर मैं इसको एक या दो दिन बाद एक बार फिर करूँगी। दो दो तीन दिन दिन के गैप पे मैं इसको करके और तब तक करूँगी जब तक बिल्कुल अच्छी तरह से वाइट फ्लाइज नहीं चली जाएँ। अगर बहुत कम लगी हुई हैं तो आप वीकली भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे इसमें बहुत लगी हुई हैं इसलिए। अब मैं इन सारे गमलों को अच्छी तरह से स्प्रे कर दूँगी। देखिए सबको मैं अच्छी तरह से स्प्रे कर रही हूँ। अगर आपके भी किसी प्लांट में वाइट फ्लाइज हो गई हैं तो उनको आप उस पौधे को आसपास के बाकी सब पौधों को भी करिए ताकि उड़ के दूसरे पौधे पे वो उसको अटैक नहीं कर दें। देखिए इसकी भी मैं नीचे वाली, नीचे से लीव्स को करूँगी सबको, और इनको मैं जैसे मैंने कहा दो तीन बार स्प्रे कर ही दूँगी, दो दो दिन के, तीन तीन दिन के गैप पे, क्योंकि मेरे इसमें मुझे ज़्यादा लग रही हैं इसलिए फिर मुझे सारे करनी पड़ेंगी। मुझे बहुत सारी उड़ रही हैं। जब मैं इनको हिलाया था पौधे को तो मैंने देखा तो मनी प्लांट भी कितने सारे हैं, इन पे भी एक पत्तों के पीछे मुझे करना पड़ेगा अच्छी तरह से, क्योंकि ये उड़ के पत्तों के पीछे बैठ जाएं तो ये सारा पौधा धीरे धीरे मर जाता है, बहुत ज़्यादा इनकी बढ़ती जाए इनका नंबर तो। तो और भी सारे जितने भी पौधे हैं मेरे ग्राउंड फ्लोर के, और सबको देखो मैं इनकी पत्तियों के पीछे करने की कोशिश कर रही हूँ कि ज़्यादातर के पत्तियों के पीछे भी मैं अच्छी तरह से कर दूँ। ये मेरा बहुत काम बढ़ गया, और अगर मैं शुरू में ध्यान दे देती उसी टाइम पौधे, अगर इनिशियली आपको पता चल जाए तो पौधे को थोड़ा अलग रख के उसको स्प्रे कर दें, लेकिन फिर भी आसपास के पौधों को जब आप करें तो आसपास के पौधों को ज़रूर स्प्रे करें।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.